हम बता रहे हैं कि अगर हम किसी ऑब्जेक्ट को पानी में डालते हैं तो उसकी तीन कंडीशन होता है, या तो वह डूब जाता है, या तो वह तैरता है, अंशतः डूब कर तैरता है, अंशतः डूब कर तैरता है, आ या तो पूरा डूब कर तैरता है, पूरा डूब कर तैरता है, पूरा डूब कर तैरता है। अब देखिए इसके क्या रीज़न है। किसी ऑब्जेक्ट को जब पानी में हम डालते हैं तो मान लिया जाए पानी उस पर एक अपथ्रस्ट फोर्स लगाती है जिसको उत्प्लावन बल कहते हैं। मान लो वह डब्लू वन है, ये वाटर के द्वारा लगाया जाने वाला फोर्स डब्लू वन है। और ऑब्जेक्ट भी वर्टिकली फोर्स लगाती है, ऑब्जेक्ट भी वर्टिकली फोर्स लगाती है नीचे की तरफ और ये लगाता है ऊपर की तरफ। मान लो इसके वजन को हम डब्लू टू मान लिए, ऑब्जेक्ट वाले को मान लिए डब्लू टू। अब समस्या रहा कि कब यह डूब जाएगा, कब डूब कर तैरेगा, कब अंशतः डूब कर तैरेगा। तो मान लिया जाए यह कोई कंटेनर हम बना रहे हैं, यहाँ तक ये पानी है, एक जो ऑब्जेक्ट है इसके ऊपर तैर रहा है, पानी के सरफेस पर तैर रहा है। इसका मतलब ये होता है कि पानी का जो अपथ्रस्ट फोर्स है यह ऑब्जेक्ट के वर्टिकल फोर्स से ज़्यादा है, जिसके कारण यह ऊपर ऊपर तैर रहा है। यह जो फोर्स है ज़्यादा है इस फोर्स से, यह जो फोर्स है ज़्यादा है इस फोर्स से। दूसरा कंडीशन हमारा हो रहा है, कोई ऑब्जेक्ट क्या होता है, मान लीजिए वाटर है, कोई वह कोई पानी में डूब कर तैरता है, ये ऑब्जेक्ट है, तो इसका मतलब है कि दोनों फोर्स बराबर है, डब्लू वन और डब्लू टू फोर्स। ये डब्लू वन हुआ वाटर द्वारा अब ऊपर की तरफ लगाने जाने वाला बल ऊपर की तरफ, ये डाउनवर्ड फोर्स हुआ, ये अप, अप थ्रस्ट फोर्स हुआ, ये डाउनवर्ड। यहाँ पर ये दोनों आपके बराबर हैं, ये दोनों फोर्स आपके बराबर हैं। यहाँ पर यह फोर्स आपका अधिक है इससे, यह फोर्स यहाँ पर बराबर है। तीसरा कंडीशन में आप देखे होंगे किसी आयरन के टुकड़ा को या किसी ईंट ब्रिक्स वगैरह को जब हम पानी में फेंकते हैं तो डायरेक्ट सेटल डाउन हो जाता है पेंदी में।
इसका मतलब ये होता है कि अपथ्रस्ट जो फोर्स है वह लेस देन है डाउनवर्ड फोर्स से। इसका मतलब है कि W1 का जो वेट है, मान है, वह W2 से कम है। तो डियर स्टूडेंट्स, इसी कंडीशन में कोई ऑब्जेक्ट तैरता है, कोई डूब जाता है, कोई डूब कर तैरता है। अगर हम लोग पानी में तैरते हैं तो अपने वॉल्यूम के बराबर पानी को विस्थापित करने के लिए अपने शरीर को विशेष आकृति में ढाल देते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, हमारे वीडियो को आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे ताकि हमारा मनोबल बना रहे। Thanks you very much.